जै मातादी दोस्तों कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शुक्र के राशी परिवर्तन की 23 जुलाई को शुक्र अपनी राशी बदल रहे हैं मिथुन राशी से निकल कर करक राशी में प्रिवेश करेंगे जहां 16 अगस्त तक शुक्र रहने वाले हैं उसके बाद राशी परिवर्तित करके सिहिंग राशे में प्रिवेश करेंगे तो 23 जुलाई से 16 अगस्त तक का समय शुक्र का यह राशी परिवर्तन कुम्भ राशी के जातकों पर कैसा प्रभाव डालने वाला है इस वीडियो में जानेंगे तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें पासी बने बेल के अइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके शुक्रग्रह जो होते हैं वो भोग विलासिता के कारग्रह माने जाते हैं और इस शुक्र के राशी परिवरतन से इनकम बढ़ेगी बहुत एक सुक्सुव इधाय मिलेंगी शौक पूरे होंगे और साथ ही खर्चा भी बढ़ सकता है लेगिन कुम राशी के लोगों के जीवन में शुक्र के इस राशी परिवरतन से आपके काम काज में देरी हो सकती है और इस समय आप में आलस की अधिकता रहेगी तो अपने आलस को आपको ज़रूर त्याग ना होगा कारेश्यत्र की अधि बात करें तो कारेश्यत्र में महिलाओं से किसी भी परकार की बहस बाजी करने से आपको बचना है किसी भी काम को पूरा करने में ज्यादा महनत आपको इस समय करनी पर सकती है नौकरी या बिजनिस में समलकर आप निर्नले जो भी फैसरा लें काफी सोच समझ कर लगे और सेहत को लेकर भी सावधानी रखनी है इस दोरान कोई नई आदत आपको लग सकती है खर्चे होने का भी योग बन रहा है और ये काफी व्यस्तता भरा समय आपके लिए रहेगा दोड़ भाग अधिक रहेगी विप्रीत लिंग वाले लोगों से समलकर आपको रहना होगा लेकिन इस सूर्य के शुक्र किराशी परिवर्तन से पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा जीवन साती के साथ अच्छा समय आप व्यतित कर पाएंगे और प्रेम प्रसंगों में भी इस समय आपको कामया भी मिलने वाली है विधारतों के लिए ये समय सामाने बना रहेगा स्वास्ते की दस्टी से ये समय स्वास्ते में आपको थोड़ा सा ध्हान जरूर रखना होगा मौसमी विमारियां आपको इसमय परिशान कर सकती है तो दोस्तो और अधिक ऐसी जानकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले